ओम नमः सिद्धेभ्यः, ओम नमः सिद्धेभ्यः। आज हम आप सबके बीच में एक क्रम नियत का विषय देना चाहते हैं, जिसे कि सबसे ज़्यादा क्रमबद्ध पर्याय के नाम पर प्रकाशित किया गया है और बहुत सारे आचार्यों का उदाहरण एक पक्षी रूप से प्रस्तुत किया जाता है। सच है कि जम जस देश काले, जिस देश में, जिस काल में, जिस विधान से जो होना होता है वह होता है, ऐसा कहने वाले लोगों के लिए एक बात अपन को समझना पड़ेगी कि जो जो देखी वीतराग ने सो सो होसी वीरा रे, अनहोनी ना होए काहे होत अधीरा रे। किस काल में क्या होता है क्या नहीं होता है, तो जहाँ पर एक काल नियत नहीं दिया गया है वहीं पर सौकाल नियत दिया गया नहीं दिया गया है, वहीं पर परकाल भी दिया गया है और अकाल नियत भी एक नय की व्यवस्था आचार्य अमृत चंद्र जी ने अपने प्रवचन सार ग्रंथ में की है। इससे यह सिद्ध होता है कि यह हमारा जिस काल में जब जैसा जो होना होता है वही होता है, इसका दुरुपयोग ना कर सकें लोग। क्रमनियत पर्याय एक सिद्धांत ऐसा है जिसका आधार यह कहा जा सकता है कि जिस आधार पर संतोष गुण पैदा हो और संतोष गुण जब हमारे अंदर पैदा हो जाता है, अलंग शक्तिर भवितव्य तेयम हेतुद्वया विस्कृतकारी लिंगाय अनिश्वरो जंतु रहं क्रियार्था संहित कार्य सुविति साध्यवादी। आचार्य समंतभद्र देव ने यह एक व्यवस्था सामने प्रस्तुत करते हुए कहा गया है कि दोनों नयों से कार्य होता है, एक नए से कार्य नहीं होता है। और पंच समवाय की व्यवस्था को लेकर के जो कथन किए गए हैं वो कथन सब हमारे लिए स्वीकरणीय हो सकते हैं, परंतु हमें अनेकांत को नहीं भूलना होगा। अनेकांत की अपेक्षा से ये कथन एक आंशिक रूप में ही स्वीकार करने योग्य है। सर्वथा एकांत से स्वीकार करने पर सिद्धांत की बहुत बड़ी बाधा आ जाती है। हम एक, एक छोटा सा उदाहरण के माध्यम से समझ सकते हैं कि जैसे किसी समय कोरोना काल चला था, उस कोरोना काल में किसी के पिताजी कोरोना में एक्सपायर हो गए तो उसके लिए सब लोगों ने समझाया, रिश्तेदारों ने समझाया कि देखो भाई, जिसका जैसा होना था वैसा ही हो जा, हो गया, अब इसमें दुखी होने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब उसकी जब माँ की स्वास्थ्य खराब हुआ तो वह कहने लगा, जब इनको ठीक होना होगा तो होगा, नहीं होना होगा तो नहीं होगा, मैं अस्पताल के चक्कर काटने वाला में से नहीं हूँ। तो उस समय यह बात आई कि जो उन लोगों ने फिर पुनः समझाया, ऐसा नहीं है, क्योंकि हमने ये बात उस समय कही थी जब पिताजी एक्सपायर हो गए थे तुम्हारे, उनको समझाने उस दृष्टि से कि इसके खेद में, इसके शोक में तुम अधिक मत डूबो, शोक से उभरो, क्योंकि जो जिस जिस काल में जैसा होना होता वैसा होता है। लेकिन इसका तात्पर्य ये नहीं है कि तुम अपनी माँ के स्वास्थ्य के लिए किसी प्रकार से चिंतित ना हो और उनके स्वास्थ्य के लिए उनके लिए किसी प्रकार से आप व्यवस्था न करें। जब तक कार्य नहीं होता है तब तक के लिए हम पुरुषार्थ की आवश्यकता होती है, और जब कार्य हो जाता है तभी उस समय काल नियति की बात होती है। इस बात को हमें स्पष्टता समझ करके और सोच करके चिंतन में लाना चाहिए। यही हमारा एक विषय विचारणीय है।